नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारा यूट्यूब चैनल दीपक लेक्चरर में। तो आज की इस वीडियो में क्लास ट्वेल्व हिंदी का हम लोग प्रीवियस ईयर पेपर का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें हम लोग 2019 का जो आपका आर्ट में हिंदी का पेपर आया था उसका सॉल्यूशन करने वाले हैं। इसके पहले हम लोग 2019 में जो आपका साइंस में हिंदी का पेपर आया था उसका सॉल्यूशन कर चुके हैं। तो अगर आप लोग इस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग जाकर देख सकते हैं। और यह वीडियो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी वीवीआई है, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, सारे क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगर आप लोग सारे क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लेते हैं तो आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच से छः नंबर का क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से देखने के लिए मिलेगा, तो आप लोग सारे क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और सारे क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग अपने फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो सारे लोग यहाँ पे फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देते चलिएगा। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आ रहा है, आस्तिक का विपरीतार्थक शब्द है। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका आस्तिक का विपरीतार्थक तब उल्टा शब्द विलोम शब्द क्या होता है। तो आप लोग याद रखिएगा कि आस्तिक का विपरीतार्थक शब्द आपका नास्तिक होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का। तो सारे लोग को याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड नंबर, सज्जन का संधि विच्छेद है। यहाँ पे बताना है कि सज्जन का संधि विच्छेद क्या होता है। तो यहाँ पे सारे लोग इसका आंसर देगा। तो आप लोग याद रखिएगा कि जो आपका सज्जन होता है उसका संधि विच्छेद आपका होता है सत प्लस जन। क्या होता है, सत प्लस जन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री नंबर, प्रेमचंद की रचना है। आपको बताना है कि प्रेमचंद की रचना इनमें से कौन है। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि यहाँ पे आपका फूस की रात क्या है, यानी फूस की रात आपका प्रेमचंद की रचना है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फूस की रात आपकी प्रेमचंद की रचना है, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है फोर नंबर, जहाँ पहुँचना कठिन है कहलाता है। यानी यहाँ पे पूछ रहा है कि जहाँ पहुँचना कठिन होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि जहाँ पहुँचना कठिन होता है उसे हम लोग दुर्गम कहते हैं। क्या कहते हैं, दुर्गम। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर, बातचीत निबंध के निबंधकार कौन है? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है कि बातचीत जो आपका निबंध है उसके निबंधकार, उसके रचनाकार कौन है? तो आप लोग जानते हैं कि उनके रचनाकार आपके बालकृष्ण भट्ट हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। तो आप लोग याद रखिएगा कि बातचीत निबंध के निबंधकार कौन है, तो आपके बालकृष्ण भट्ट हैं। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ है। यहाँ पे पूछ रहा है कि सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का क्या अर्थ होता है। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ होता है झूठ बोलकर ठगना, यानी किसी को झूठ बोलकर ठगना आपका सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ होता है। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है आपका मुहावरे का, तो आप लोग याद रखिएगा। सेवन नंबर का आ रहा है, जिसने यश प्राप्त किया है उसे एक शब्दों में कहा जाता है। यहाँ पे पूछ रहा है कि जो व्यक्ति यश को प्राप्त करता है उसे हम लोग एक शब्दों में क्या कहते हैं। तो आप लोग को याद करवाया था कि जिसे यश प्राप्त हो उसे हम लोग क्या कहते हैं, यशस्वी कहते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी वैसा पुरुष जिसको यश प्राप्त हो उसे हम लोग क्या कहते हैं, यशस्वी कहते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है एट नंबर। एट नंबर का आ रहा है चिड़ी मार कौन सा समास है। यहाँ पे पूछ रहा है कि चिड़ी मार में कौन सा समास है। तो यहाँ पे आपका एट नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी तत्पुरुष समास, यानी चिड़िया को मारने वाला को क्या कहते हैं, चिड़ी मार, यानी आपका यहाँ पे तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट का आ रहा है नाइन नंबर, सुंदर का पर्यायवाची शब्द है। यहाँ पे बताना है कि सुंदर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। तो आप लोग जानते हैं कि सुंदर का पर्यायवाची शब्द यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका मनोहर हो जाएगा, यानी किसी को मोहने वाला को हम लोग क्या कहते हैं, सुंदर। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, मनोहर हो जाएगा राइट आंसर। तो आप लोग याद रखिएगा, वीवीआई क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन का आ रहा है टेन नंबर, किस रचनाकार की पंक्तियां हैं, यानी यह जो पंक्ति है किस रचनाकार की है। नारी स्वप्न है, नारी सुगंध है, नारी पुरुष की बाह पर झूलती हुई जूही की माला है। तो यह जो कथन है, यह जो पंक्ति है कहाँ से लिया गया है? तो आप लोग जानते हैं कि यह जो पंक्ति है आपके अर्धनारीश्वर से लिया गया है, जिसके जो लेखक हैं वह रामधारी सिंह दिनकर हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका टेन का, तो आप लोग इसको याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन नंबर, तपोबल का संधि विच्छेद है। बताना है कि तपोबल का संधि विच्छेद क्या होता है। तो आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि तपोबल का संधि विच्छेद आपका होता है तपः प्लस बल। क्या होता है? तपः प्लस बल आपका तपोबल का संधि विच्छेद होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। तो आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है।
तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि तपोबल का संधि विच्छेद क्या होता है? तपह प्लस बल होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व नंबर, राजेंद्र का संधि विच्छेद है। यहाँ पे बताना है कि जो आपका राजेंद्र है उसका संधि विच्छेद क्या होता है। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि जो आपका राजेंद्र है उसका संधि विच्छेद आपका होता है राजा प्लस इंद्र। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व का। तो आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्टीन का रहा है, पुत्र वियोग में माँ ने किसके भय से अपने लाल की गोद से नहीं उतारा था। यहाँ पे बताना है कि जो आपका पुत्र वियोग जो आपका कविता है उसमें जो माँ है वह अपने पुत्र को किसके भय से गोद से नहीं उतारा था, आपको बताना है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि गिरने के भय से, किससे? गिरने की भय से उसकी जो माँ है वह अपने पुत्र को गोद से नहीं उतारती है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। तो आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, vvi क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, तो आप लोग इसको अच्छे से याद रखिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि आपका है फोर्टीन नंबर। तो यहाँ पे सारे लोग फोर्टीन नंबर क्वेश्चन को देखेगा। सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता है। यहाँ पे बताना है कि सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता इनमें से कौन है। तो आप लोग जानते हैं कि जो आपका पुत्र वियोग जो आपका कविता है वह सुभद्रा कुमारी चौहान नहीं लिखे हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन का। तो आप लोग याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है पंद्रह नंबर, कमल नयन कौन सा समास है। यहाँ पे बताना है कि कमल नयन कौन सा समास है। तो यहाँ पे देखिए कमल नयन आपका हो जाता है कर्मधारय समास, क से कमल और क से कर्मधारय समास। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, तिरिछ के रचनाकार हैं, यानी जो आपका तिरिछ जो आपका कहानी है उसके रचनाकार उसके लेखक कौन है। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि जो आपका तिरिछ जो आपका कहानी है उसके रचनाकार आपके उदय प्रकाश हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का, तो आप लोग याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटीन, मीरा ने अपना प्रियतम किसे माना है, यानी जो मीरा जो है वह अपना प्रियतम किसे माना है। यह क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग याद रखिएगा कि जो मीरा है वह अपना प्रिय अपना प्रियतम कृष्ण को माना है, तो आप लोग इसको जानते ही हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, तो आप लोग याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटी नंबर, चतुर्भुज कौन सा समास है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, चतुर्भुज कौन सा समास है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग यहाँ पे राइट आंसर दीजिए। तो चतुर्भुज यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा बहुव्रीहि समास, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चतुर्भुज आपका बहुव्रीहि समास है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रघुवीर सहाय ने किस विषय से एमए किया? यानी जो आपके रघुवीर सहाय जो आपके लेखक हैं वह किस विषय से अपने एमए की पढ़ाई किए थे? तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि जो रघुवीर सहाय हैं वह अंग्रेजी भाषा से अपने एमए की पढ़ाई किए थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस का। तो आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि आपका है ट्वेंटी नंबर, महेश का संधि विच्छेद है। यहाँ पे बताना है कि महेश का संधि विच्छेद क्या होता है। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि महेश का संधि विच्छेद आपका हो जाएगा महा प्लस ईश। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी का। तो आप लोग याद रखिएगा। ट्वेंटी वन का हो रहा है जो बहुत बोलता है उसे एक शब्द में कहा जाता है। यानी वैसा व्यक्ति जो बहुत बोलता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे आप लोग जानते हैं कि उसे हम लोग बाचाल कहते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी वन का। तो आप लोग याद रखिएगा कि वैसा व्यक्ति जो बहुत बोलता है उसे हम लोग बाचाल कहते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है ट्वेंटी टू, कमल का पर्यायवाची शब्द है। यहाँ पे पूछ रहा है ट्वेंटी टू कि कमल का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन है। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि कमल का पर्यायवाची शब्द यहाँ पे आपका सरोज हो जाएगा राइट आंसर। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ये हो जाएगा सरोज, यानी कमल का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? आपका सरोज होता है। तो आप लोग याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है ट्वेंटी थ्री, किस कवि का मूल नाम वैद्यनाथ मिश्र है? यहाँ पे बताना है कि कौन कवि हैं जिनका नाम आपको बताना है कि वैद्यनाथ मिश्र है। तो आप लोग याद रखिएगा कि जो आपके नागार्जुन जो आपके कवि हैं उनका जो आपका मूल नाम है वैद्यनाथ मिश्र है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार आता है, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर, ओ सदा नीरा के लेखक हैं। यानी जो आपके ओ सदा नीरा जो आपके क्या है, आपके जो कहानी है उसके लेखक, यानी यह ऐसे है निबंध है उसके लेखक कौन है? तो जो आपका ओ सदा नीरा जो आपका निबंध है वह गंडक नदी के आधार बनाकर लिखा गया है, जिसके लेखक आपके जगदीश चंद्र माथुर हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका 24 का। तो आप लोग इस चैप्टर को जाकर पढ़ सकते हैं। ओ सदानीरा के लेखक, ओ सदानीरा के जो आपके रचयिता कौन है, तो जगदीश चंद्र माथुर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25, ओ सदानीरा शीर्षक निबंध किस विद्या से है?
यानी आपको बताना है कि ओ सदानीरा जो शीर्षक का संबंध किस विद्या से है। तो आपको अभी बताया कि जो आपका ओ सदानीरा है क्या है, गंडक नदी को आधार बनाकर लिखा गया एक निबंध है, एक एसे है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका 25 का। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, vvi क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन को और बढ़ते हैं जो कि आपका है 26, सिपाही की माँ निमांकित में कौन है। आपको बताना है कि सिपाही की जो माँ है जिसके लेखक है मोहन राकेश, उसमें सिपाही की माँ कौन होती है। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि सिपाही की माँ की जो नाम था वह बिसनी था और उसके जो बहन की नाम थी वह मुन्नी था। तो आपको याद रखना है क्योंकि आगे यह पूछ सकता है कि सिपाही की माँ में यानी सिपाही की जो माँ जो आपका क्या है, जो आपके नाटक है उसमें सिपाही की बहन कौन है, तो आपका मुन्नी हो जाता है। लेकिन यहाँ पे माँ पूछ रहा है तो यहाँ पे पहले बिसनी होगा, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है 27, सदाचार का संधि विच्छेद है। यहाँ पे बताना है कि सदाचार का संधि विच्छेद क्या होता है। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि सदाचार का संधि विच्छेद आपका हो जाएगा सत यानी स आधा त और प्लस आचार। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 27 का। तो आप लोग याद रखिएगा दोस्त, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, vvi क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मलिक मोहम्मद जायसी कैसे कवि हैं? आपको बताना है कि जो आपके मलिक मोहम्मद जायसी हैं वह किस प्रकार के कवि हैं। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि जो आपके मलिक मोहम्मद जायसी हैं वह आपके प्रेम मार्गी कवि हैं, यानी वह प्रेम से रिलेटेड जो आपके कविताएँ हैं, जो आपका जितने भी आपका काव्य है वो उसको लिखा करते हैं। तो आपके मलिक मोहम्मद जायसी आपके प्रेम मार्गी कवि हैं, तो आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है 29, उपवन में कौन सा उपसर्ग है? आपको बताना है कि आपका उपवन में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है। तो आप लोग जानते हैं कि उपवन में यहाँ पे क्या है, मूल शब्द क्या है, यहाँ पे वन है और वन में आपका उप लगा हुआ है, तो यहाँ पे आपका उप उपसर्ग लगा हुआ है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी, अजन्म कौन सा समास है? तो देखिए आ से अजन्म और अ से अवयवी भाव, यानी जो आपका अजन्म है आपका अवयवी भाव समास है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है थर्टी वन, प्रकाशित में कौन सा प्रत्यय है? यहाँ पे पूछ रहा है कि जो आपका प्रकाशित है उसमें कौन सा प्रत्यय है। तो यहाँ पे देखिए मूल शब्द क्या है, प्रकाश, और प्रकाश में आपका इत लगता है, यानी आपका इत लगता है, तो यहाँ पे आपका प्रकाशित बनता है, तो यहाँ पे आपका इत प्रत्यय लगा हुआ है, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि आपका है थर्टी टू, छात्रों के रहने का स्थान कहलाता है। यहाँ पे पूछ रहा है कि जहाँ पे छात्र रहता है उस स्थान को हम लोग क्या कहते हैं। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि छात्रों के रहने का स्थान उसे हम लोग छात्रावास कहते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, नाक काटना मुहावरे का अर्थ है। नाक काटना या कटना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो आप लोग यहाँ पे थर्टी थ्री का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अपमानित होना, यानी आपका नाक कट गया इसका मतलब आपको अपमानित किया गया है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। यानी नाक कटना मुहावरे का अर्थ होता है किसी को अपमानित करना, तो आप लोग याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर, अधिनायक शीर्षक कविता के कवि हैं। आपको बताना है कि अधिनायक शीर्षक जो आपके कविता हैं उसके लेखक उसके कवि कौन हैं। तो आप लोग याद रखिएगा कि अधिनायक शीर्षक कविता के जो आपके लेखक है रघुवीर सहाय हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी फोर का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है थर्टी फाइव, गाल बजाना मुहावरे का अर्थ है। आपको बताना है गाल बजाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है। तो गाल बजाना मुहावरे का अर्थ होता है डिंग हाँकना। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का, तो आप लोग याद रखिएगा। थर्टी सिक्स नंबर का हो रहा है आलसी का विलोम है, यानी आलसी का विलोम शब्द क्या होता है। तो आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि आलसी का विलोम शब्द आपका क्या हो जाएगा, यानी आलसी का विलोम शब्द काफी सिंपल है, आपका परिश्रमी हो जाएगा। यानी कोई आलसी है उसका विलोम शब्द क्या होता है, आपका परिश्रमी होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, भगत सिंह के पिता और चाचा किसके सहयोगी थे। आपको बताना है कि जो भगत सिंह के जो पिताजी थे और उसके जो चाचा जी थे वह किसके सहयोगी थे। तो आप लोग याद रखिएगा कि जब भारत में स्वतंत्रता के लिए मांग हो रहा था तो भगत सिंह के जो पिताजी थे और चाचा जी थे वह लाला लाजपत राय के सहयोगी थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी सेवन का। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखिए थर्टी एट नंबर का हो रहा है नीलांबर कौन सा समास है। आपको बताना है कि नीलांबर में कौन सा समास है। तो थर्टी एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, नीलांबर में आपका कर्मधारय समास होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ये हो जाएगा थर्टी एट नंबर क्वेश्चन का। तो आप लोग याद रखिएगा कि नीलांबर में आपका कर्मधारय समास है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन, तुलसीदास कैसे कवि माने जाते हैं? आपको बताना है कि तुलसीदास जो है वह कैसे कवि माने जाते हैं। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि जो आपके तुलसीदास हैं वह समन्वयवादी, कैसे समन्वयवादी जो आपके कवि हैं वह माने जाते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी जो तुलसीदास हैं उनको हम लोग समन्वयवादी कवि कहते हैं। तो आप लोग याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है फोर्टी नंबर। तो देखिए फोर्टी नंबर है, प्रतिनिधि में कौन सा उपसर्ग है? आपको बताना है कि प्रतिनिधि में कौन सा उपसर्ग है। तो यहाँ पे मूल शब्द देखिए, मूल शब्द क्या है आपका? निधि है, और निधि में क्या जुड़ा हुआ है? प्रति, यानी प्रति आपका यहाँ पे उपसर्ग लगा हुआ है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। तो आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी वन, कौन सी कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की नहीं है? यहाँ पे बताना है कि इनमें कौन सी जो कहानी है वह चंद्रधर शर्मा गुलेरी की नहीं है। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने केवल और केवल तीन कहानी लिखे हैं, जिसमें से आपका है उसने कहा था, आपका बुध का कांटा और सुखमय जीवन, यह तीनों चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है। लेकिन जो आपका तिरिछ है वह आपके उदय प्रकाश ने लिखे हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू, भूषण की कविता है, यानी जो भूषण है उसकी कविता इनमें से कौन है? तो आप लोग जानते हैं कि जो आपका कवित, जो आपका कविता है वह भूषण ने लिखे हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, चक्रपाणि कौन सा समास है? चक्रपाणि कौन सा समास है? तो आप लोग यहाँ पे राइट आंसर दीजिए। तो आप लोग याद रखिएगा कि जो आपका चक्रपाणि है वह आपका बहुव्रीहि समास है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी थ्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन को ओर बढ़ते हैं जो कि आपका है फोर्टी फोर। तो फोर्टी फोर कह रहा है फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है। यहाँ कह रहा है फणीश्वर नाथ रेणु की रचना इनमें से कौन है? तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि जो यहाँ पे फणीश्वर नाथ रेणु की आपकी रचना है वह आपका है मैला आंचल। क्या हो जाएगा? मैला आंचल आपका फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है। तो आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा दोस्त, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में कौन से कवि निरक्षर थे? आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन से कवि निरक्षर थे। तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि यहाँ पे जो आपके कबीर दास थे वह आपके निरक्षर कवि हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी फाइव का। तो आप लोग याद रखिएगा कि यहाँ पे जो आपके कबीर दास है वह आपके निरक्षर कवि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, हाथ पैर कौन सा समास है? तो यह तो काफ़ी सिंपल है कि हाथ पैर आपका द्वंद्व समास हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर भी हो जाएगा। यह क्वेश्चन तो सारे लोग सही किए होंगे, यह हाथ पैर आपका द्वंद्व समास होता है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन, बड़प्पन में कौन सा प्रत्यय है? बताना है कि बड़प्पन में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है। तो आप लोग यहाँ पे याद रखिएगा कि जो बड़प्पन में आपका पन प्रत्यय लगा हुआ है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टी सेवन का। तो आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बड़प्पन में आपका पन प्रत्यय लगा हुआ है। नेक्स्ट है फोर्टी एट, वह वह स्थान जहाँ सेना रहती है कहलाता है। वह स्थान जहाँ पे सेना है, जहाँ पे सैनिक रहता है, उसे क्या कहते हैं? तो आप लोग जानते हैं कि उसे हम लोग छावनी कहते हैं। क्या कहते हैं? छावनी। यानी जहाँ पे फौजी लोग रहते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्त? तो छावनी कहते हैं। तो आप लोग इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन, कायर का विलोम है। आपको बताना है कि कायर का विलोम शब्द क्या होता है। यानी कायर का विलोम शब्द, कायर का एंटोनियम, कायल यानी कायर का ऑपोजिट शब्द क्या होता है? तो आपका बहादुर होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ये हो जाएगा। काफ़ी सिंपल, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कायर का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? आपका बहादुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर, दाने दाने को तरसना मुहावरे का अर्थ है। यहाँ पे पूछ रहा है कि दाने दाने को तरसना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो आप लोग जानते हैं कि दाने दाने को तरसना मुहावरे का अर्थ होता है भूखमरी की स्थिति, यानी किसी के तरह भूखमरी की स्थिति आ जाता है वह दाने दाने के लिए तरसता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। तो यही था आपका फिफ्टी क्वेश्चन और इसी के साथ आपका 2019 का आर्ट का पेपर समाप्त होता है। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा और अगर आप लोग चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।